Regression और classification, इन दोनों में जो मेजर फ़र्क है और उनके कौन कौन से metrics हैं, एवेल्यूएशन metrics किसी एक मॉडल को ट्रेन करने के बाद वाले, उनके बारे में हम डिस्कशन करते हैं और फिर देखते हैं कि कौन से इंपॉर्टेंट metrics हैं जो आपने याद रखने हैं। मैं अपनी स्क्रीन आपके सामने लेके आता हूँ। यहाँ पे आप देखें कि हमारे पास एक साइड पे है regression की प्रॉब्लम और दूसरी साइड पे है हमारे पास classification की प्रॉब्लम। तो डेटा आपके पास आ गया, आपके पास लेबल्स आ गए, तो आपने अब क्या करना है, regression या classification में से एक एल्गोरिथम चूज़ करना है। Regression तब होगी जब आपने न्यूमेरिक वेरिएबल को प्रेडिक्ट करना है, classification तब होगी जब आपने कैटेगोरिकल वेरिएबल्स को प्रेडिक्ट करना है। ठीक है, ये तो आपको याद आ गया, आपको याद होगा क्योंकि मैं अभी थोड़ी देर पहले आपको बता के हटा हूँ। अब जो अगली चीज़ इंपॉर्टेंट है regression के लिए, हमने कल देखा था कि regression के एल्गोरिथम के जो metrics हैं, metrics, एवेल्यूएशन metrics इनको बोलते हैं, उनमें सबसे पहला है जनाब mean squared error, फिर आपके पास दूसरा आ जाता है आर स्क्वायर, तीसरा आपके पास आ जाता है रूट mean squared error. ठीक है, इसके अलावा भी आपके पास काफ़ी जो metrics हैं वो मौजूद हैं। ठीक है, आपको पता होना चाहिए कि कौन सा एल्गोरिथम यूज़ करते वक्त आपने किस किस्म के metrics जो हैं उनको समझना है। अब अगर आप साइकिट लर्न की यूज़र गाइड पे जाएंगे, वहाँ पे एवेल्यूएशन metrics लिखेंगे तो ये आपके पास बिल्कुल इजीली सीधा सीधा सामने आ जाएगा उनकी मेन वेबसाइट के ऊपर ही कि कितने किस्म के आपके पास metrics मौजूद हैं। लेकिन ये जो तीन मैंने कल आपको बताए थे, these are most important metrics और मॉडल को एवेल्युएट करने के लिए ये आपके लिए बहुत ज़रूरी होते हैं। Let me show you the screen, just a minute, I will copy and ये स्क्रीन आपके सामने मैं लेके आता हूँ। और यहाँ पे अगर जाएं आप साइकिट लर्न के ऊपर, तो साइकिट लर्न में यहाँ पे अगर आप ये सर्च बार के अंदर metrics लिखेंगे, M E T R I C S enter करेंगे, तो ये आपके पास कुछ Metrics ओपन हो जाएंगे, ठीक है। मैं फॉर एग्जांपल ये सबसे पहले साइकिट लर्न के Metrics पे क्लिक करता हूँ एंड here you go, ठीक है। सो आपके पास जो सबसे ऊपर आप देख रहे हैं आपके पास classification के Metrics हैं। मैं इसको थोड़ा सा जूम आउट कर लेता हूँ। तो ये आपके पास हैं जनाब classification के Metrics और ये बेबहा Metrics हैं। अगर आप चेक करें तो ये पूरी की पूरी लिस्ट जो है classification के Metrics की दी हुई है, ये ऊपर से लेके नीचे तक ये सारे के सारे classification एल्गोरिथम्स के Metrics हैं। यानी कि जब आप classification का कोई भी एल्गोरिथम करेंगे तब ये सारे के सारे Metrics यूज़ होंगे। और दूसरी साइड पे आपके पास क्या है, Regression के Metrics। Regression के Metrics क्या हैं, ये आपके सामने है जनाब। ये वाले Metrics आप चेक कर सकते हैं। एक्सप्लेन्ड वेरिएंस है, मीन एब्सोल्यूट एरर है, mean squared error है, मीन स्क्वायर्ड लॉग एरर है, मीन एब्सोल्यूट एरर है, मीडियन एब्सोल्यूट एरर है, फिर there are many other things, ठीक है। पॉइजन डेविएंस है, गैमा डेविएंस है, and there are other parameters as well जो इंशाल्लाह हम आने वाले दिनों के अंदर जो हैं वो बारी बारी करके पढ़ेंगे भी। जैसे आर स्क्वायर हमने कल पढ़ा था, कोफिशिएंट ऑफ डिटर्मिनेशन, तो Regression स्कोर को भी ये शो करता है, and there are many others, ठीक है। अब इसी तरीके से आपके पास यहाँ पे भी हैं classification के Metrics, ठीक है। फिर मॉडल सिलेक्शन के लिए आपके पास जब ये एवेल्युएट कर लेते हैं आप, फिर इसके बाद आपके पास क्लस्टरिंग का मेथड आता है, उसके भी आपके पास यहाँ पे Metrics मौजूद हैं। एंड then आपके पास डिस्टेंस Metrics भी हैं, पेयर वाइज Metrics भी हैं, प्लॉटिंग के Metrics भी हैं। So there are many metrics available here जिनकी बेस पे आप चेक कर सकते हैं कि आपका मॉडल कितना अच्छा ट्रेन हुआ है, ठीक है जी। तो इन सारे Metrics का मेन मकसद क्या है और हम इन्हें क्यों यूज़ करते हैं, ये जैसे मैंने आपको पहले भी बताया कि जब आप Metrics की बात करते हैं इसका मतलब है कि आपका मॉडल कितना अच्छा परफॉर्म कर रहा है उसको आप मेजर करते हैं, ठीक है। सो अब मैं स्क्रीन आपके सामने लेके आता हूँ और यहाँ पे आप और मैं मिल के देखते हैं कि कौन से ऐसे Metrics हैं जो हमें बहुत ज़्यादा ज़रूरी चाहिए, ख़ास तौर पे classification और Regression के मामलात के अंदर। तो मैं यहाँ पे तीन मैंने लिख दी है, mean squared error, R square और root mean squared error. Number four पे आपका आ जाएगा मीन एब्सोल्यूट एरर, MAE, ठीक है। तो ये चार Metrics इस वक्त आपने याद रखने हैं। आहिस्ता आहिस्ता जब हम आगे जाएंगे तो मैं आपको और भी Metrics बताऊंगा जो ख़ास तौर पे आपके लिए फ़ायदेमंद साबित होंगे जब आप चेक करेंगे किस चीज़ को, Regression के एल्गोरिथम्स को, ठीक है। ये चार Metrics हैं और रिसर्च के अंदर ये सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाता है, RMSE। For now we will see कि ये चार Metrics के अंदर हमारे पास जो मेन Metrics हैं वो कौन-कौन से हैं, ठीक है। अब क्ला-, classification के अंदर जब हम जाते हैं, classification के अंदर हमारे पास है जनाब कैटेगोरिकल वेरिएबल को हमने प्रेडिक्ट करना है। Metrics में सबसे पहला हमारे पास होगा accuracy score. मिसाल के तौर पे हमारे पास थे टोटल 20 ऐसे डेटा पॉइंट जिनकी वैल्यू हमें नोन थी, ठीक है। हमने क्या किया, मॉडल ट्रेन करने के बाद ये 20 के 20 टेस्ट के लिए मॉडल को दे दिए। मॉडल से आपको बोला कि बताओ भाई 20 में से कितने आप एक्यूरेटली प्रिडिक्ट करते हो। अगर 20 के 20 वो सही तरह प्रिडिक्ट कर देता है, 100% आपका accuracy score है, ठीक है। जो 20 के 20 हैं अगर एक्यूरेटली प्रिडिक्ट कर देता है, 19 करेगा कम हो जाएगा, 18 करेगा कम हो जाएगा, इसी तरीके से 10 करेगा तो 50% स्कोर रह जाएगा। So this is called accuracy score, ठीक है। सेकंड आपका जो यहाँ पे metrics है, मैट्रिक है, वो होगा आपका recall score, accuracy score, recall score, ठीक है, इसको भी हम देखेंगे। फिर एक आपके पास आता है precision score, और फिर इसके बाद आपके पास आता है जो इम्पोर्टेंट होगा F one score, F one score, and then you have number 5 is called confusion matrix, confusion matrix. ये पांच जो metrics हैं, metrics मतलब M E T R I C S, ये पांच कैटेगोरिकल वेरिएबल्स की जब हम classification करते हैं तब ज़रूरी हैं, ये चार तब ज़रूरी हैं जब आपने मॉडल को ट्रेन करना है इनसाइड regression एल्गोरिथम। ये वाला और ये वाले चार, पाँच और चार नौ metrics. अगर आप याद कर लेते हैं और इनको समझ लेते हैं तो आपको समझ आ जाएगी कि मॉडल की एक्यूरेसी आपने किस तरीके से चेक करनी है और regression और classification इन दोनों के अंदर आपके ये metrics कैसे काम करते हैं। यहाँ तक आपको क्लियर हो गया। अब मेरा क्वेश्चन ये बनता है कि लॉजिस्टिक regression जो मैं आपको बता के हटाऊँ कि classification का एल्गोरिथम है, लेकिन नाम में regression आ रहा है, तो इसके अंदर हम कौन से metrics को यूज़ करेंगे टू एवेलुएट द एक्यूरेसी या टू एवेलुएट कि कितना हमारा अच्छा मॉडल परफॉर्म कर रहा है। Write down in the comment section, फिर हम आगे मूव करते हैं।